हेलो फ्रेंड्स, नवरात्रि की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। तो फ्रेंड्स, आज नवरात्रि स्पेशल में हम बनाएंगे पनीर की सब्ज़ी, जो कि हम बिना प्याज लहसुन और टमाटर के बनाएंगे। नवरात्रि में बहुत से लोग प्याज और लहसुन का सेवन नहीं करते हैं, स्पेशली उनके लिए ये रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें एक चम्मच घी या फिर तेल कुछ भी आप यहाँ पे ले सकते हैं। उसमें हम ऐड करेंगे थोड़े से एक चम्मच के करीब Kashmiri Lal mirch powder, एक चम्मच dhaniya powder और साथ में डाल देंगे हाफ चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उससे पहले हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती। आप धनिया पत्ती की जगह अगर आपके पास कसूरी मेथी है उसे आप ऐड करें, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इन सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद जो हमने ये पनीर लिए हैं पाँच सौ ग्राम, ये इसको मैंने क्यूब्स शेप में कट किया है, देख सकते हैं। छोटे बड़े आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। इन पनीर को हम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि पनीर पे अच्छी अच्छी मसालों की कोटिंग हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप स्पून से नहीं कर रहे हैं तो ऐसे आप बाउल को उठा के ऐसे करेंगे तो सारे जो मसाले हैं पनीर के ऊपर कोट हो जाएंगे और जो पनीर है वो टूटेंगे भी नहीं। तो देखिए हमने अच्छे से कोट कर लिया है पनीर पे। और यहाँ पे मैंने काजू लिए हैं, यहाँ पे मैंने पचास ग्राम काजू लिए हैं फ्रेंड्स। इसे हम भिगा के रख देंगे। तो यहाँ पे हम गर्म पानी का यूज़ करेंगे। गर्म पानी से जल्दी से ये सॉफ्ट हो जाते हैं, पीसने में आसानी हो जाती है। अगर आपके पास काजू बाई चांस नहीं है तो यहाँ पे आप मगज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आधा काजू और आधा बादाम भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए जो हमारे काजू अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं तो हम इसे पीस लेंगे, एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो हमने डाल दिया है इसमें सारे काजू पानी सहित, तो थोड़ा सा पानी मैंने इसमें से कम कर दिया है, देख सकते हैं। और इसे हम एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है, देख सकते हैं। तो चलिए हम अपने मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप फ्रेश दही ली है, बिल्कुल भी खट्टी नहीं है फ्रेंड्स, आपको एकदम फ्रेश दही ही लेनी है। तो इसमें हम डालेंगे अपने जो हमने काजू का पेस्ट तैयार किया था वो डाल देंगे। फ्रेंड्स अगर आपके पास दही नहीं है, अगर थोड़ी सी दही है तो यहाँ पे आप आधा कप दूध की मलाई ले लें और आधा कप दही ले लें, उससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। काजू और दही को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे। ये मिक्स मसाले हैं जिसकी रेसिपी मैंने लिंक में दे दिया है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। एक चम्मच डाल देंगे Kashmiri Lal mirch powder और साथ में हल्दी पाउडर डाल देंगे। तीनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे मसाले में अपने यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स ये जो काजू डालने से जो हमारी ग्रेवी है दही की वजह से फटेगी नहीं। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई में मैंने घी डाला है। यहाँ पे आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं।
घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसे चारों तरफ ऐसे फैला लें। मैंने बहुत कम घी डाला है यहाँ पे। और इसमें हम अपने पनीर के क्यूब्स को हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से सेक लेंगे चारों तरफ। तो मैंने एक ही बार में सारे पनीर को ऐड कर दिया है और इसे एक से दो मिनट नीचे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे सिकने देंगे। थोड़ा सा इस पर लाइट कलर आ जाएगा, उसके बाद से इसे हम फ्लिप कर देंगे। तो देख सकते हैं मैंने इसे चलाना स्टार्ट कर दिया है और इसे आप हल्के हाथों से ही चलाएं, नहीं तो जो पनीर है वो टूटने का चांस होता है अगर आप एकदम ताज़ा पनीर यूज़ कर रहे हैं तो। तो देखिए जो हमारे पनीर हैं वो अच्छे से लाइट कलर इस पर आ चुका है। तो हम इसे फ्रेंड्स निकाल लेंगे और निकालने के बाद हम इसी कढ़ाई में अपने पनीर को बनाना स्टार्ट करेंगे। आप चाहें तो दूसरी कढ़ाई भी ले सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा तेल है, जो मसाले हैं इसमें है। तो मैंने इसी में फिर से घी डाला है। और फिर से फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कहूँगी कि आप यहाँ पे तेल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो छील के हरी इलायची ले ली है और साथ में चार से पाँच लौंग ले लिए हैं। उसी के साथ मैंने यहाँ पे वन टीस्पून जीरा लिया है, एक तेज़पत्ता है। यहाँ पे आप दो दो सूखे लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने एक ही डाला है। और चार से पाँच काली मिर्च डालेंगे और मैंने दो छोटे टुकड़े दालचीनी के भी डाले हैं फ्रेंड्स। तो इन सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। जब इसमें से अच्छी खुशबू आने लगेगी तो इसमें हम तीन हरे मिर्च डालेंगे। आप इसे बारीक भी कट कर सकते हैं और ऐसे मेरे जैसे लंबे शेप में भी कट कर सकते हैं। एक इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और देख सकते हैं जो हमारे ये अदरक और मिर्च हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो यहाँ पे हम ड्राई मसाले डालेंगे, जिसमें से कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, तो एक चम्मच हम डाल देंगे। उसके बाद से हमने जो मसाले तैयार किए थे दही वाला, उसे तुरंत हम डाल देंगे। यहाँ पे आप लाल मिर्च डालते वक्त गैस की फ्लेम को लो रखिएगा, नहीं तो मसाले जो हैं लाल मिर्च वो जल जाएंगे और टेस्ट फिर अच्छा नहीं आएगा। तो इसे हम पहले मीडियम फ्लेम पे ही भूनेंगे या फिर लो फ्लेम कर लें जब ये अच्छे से भुन जाए। तो देखिए जो हमारी ये ग्रेवी है अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है फ्रेंड्स। काजू की वजह से हमारी दही बिल्कुल भी नहीं फटी है, देख सकते हैं आप, और ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी है। अगर आप यहाँ पे चाहें तो, अगर आप काजू नहीं डालना चाहते तो उसकी जगह पे आप बेसन एक बड़े चम्मच लें, उससे भी ग्रेवी जो है वो थिक होती है, गाढ़ी होती है। तो देखिए हमें भूनते हुए कम से कम पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। और यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ध्यान रहे कि हमने पहले भी नमक ऐड किया है, तो यहाँ पे नमक आप ध्यान से डालें। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे आप अगर थोड़ा सा मीठा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच चीनी ज़रूर डालें, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है। और यहाँ पे हमने गर्म पानी का यूज़ किया है डायरेक्ट, ताकि इसका जो प्रोसेस है पकने का वो कम ना हो। और फ्रेंड्स जो हमने यहाँ पे पनीर को फ्राई करके रखे हैं उसे हम ऐड कर देंगे यहाँ पे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दो से चार मिनट तक हम इसे ढक के पकाएंगे। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये अभी से। तो इसे हम ढक देते हैं और दो से चार मिनट बाद हम मिलते हैं। तो मैंने ढक्कन लगा दिया है और फ्रेंड्स ढक्कन को हटा के अब चेक कर लेते हैं दो से चार मिनट बाद। और देख सकते हैं कितना बढ़िया का जो हमारा वो घी है चारों तरफ से अच्छे से दिख रहा है। इससे ये साबित होता है कि जो हमने मसाले भुने हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से भुनाई की है हमने। और देख सकते हैं जो हमारा पनीर है वो बन के फ्रेंड्स बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो थोड़ी सी हम और इसे थिक करेंगे और देख सकते हैं अब जाके हमारा पनीर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच garam masala. यहाँ पे आप मैगी मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स साथ में डाल देंगे हम हरा धनिया कट करके और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स इसे हम सर्व कर लेंगे। ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और फ्रेंड्स इसमें मलाई आप ज़रूर डालिएगा दूध की, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मैं आपको दिखा नहीं पाई हूँ। तो इसे हम सर्व कर लेंगे। देखिए ये ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा ठीक हो जाती है। तो आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.